हेलो दोस्तों, मेरा नाम है rashmi sachan और बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है, इसके पैसे बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। और मेरी वीडियो पसंद आया करे तो प्लीज़ उस पर लाइक बटन पे आप क्लिक ज़रूर कर दिया करें और अपना कमेंट भी नीचे छोड़ दिया करें। अगर आप कुछ मुझसे कहना चाहते हैं वीडियो के बारे में, मेरे चैनल के बारे में कोई सजेशन देना चाहते हैं recipe के बारे में, तो ज़रूर दे दिया करें। तो चलिए चलते हैं किचन की तरफ और बनाते हैं।
सबसे पहले एक पैन लेंगे। मेरे पास तब तक यहाँ पर भीगा हुआ पोहा है। पोहा भिगोने का सही तरीका मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। मैं यहाँ पर दो चम्मच तेल डाल रही हूँ। ये सरसों का तेल है, आप पोहा की क्वांटिटी के हिसाब से लीजिए तेल। तेल पोहा में ज़्यादा नहीं पड़ता है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो मूंगफली के दाने अच्छे से भून लीजिए चटकने तक, लेकिन जलने नहीं चाहिए कुछ इस तरह से। और जिसमें हमने पोहा भिगो रखा है उसी में हम इसको निकाल लेते हैं मूंगफली के दानों को। इनको भूनना बहुत ज़रूरी है, बिना मूंगफली के पोहा नहीं अच्छा लगता, आप सभी जानते हैं। अब मैं यहाँ पर करी पत्ते डाल रही हूँ, करी लीव्स, और गैस को धीमा कर लीजिए जिससे कि कुछ भी जल ना जाए। और ये मेरे पास यहाँ पर राई है, या आप सरसों ले सकते हैं। थोड़ा सा डालूँगी जीरा और इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं गरम ऑयल के साथ में, जिससे कि ये देखिए स्प्लैटर हो रहे हैं, यानी कि चटक रहे हैं। अब लंबा कटा हुआ प्याज लेंगे, यानी कि जिसे कांदा भी बोलते हैं, तो लंबा कटा हुआ आप और ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते हैं, मैं थोड़ा ही बना रही हूँ। और आप देख रहे हैं कि भूनने के दौरान तेल एक भी बचना नहीं चाहिए। अगर तेल आपका बहुत ज़्यादा छूटेगा तो फिर पोहा आपका खिला खिला नहीं बनेगा, इसलिए तेल हमेशा कम ही डालें। और मटर के दाने मैंने यहाँ पर फ्रेश हैं, इनको डाल दिया है। आप चाहें तो बॉयल करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल दिया है जिससे कि मटर को सॉफ्ट होने में मदद मिले। और बहुत थोड़ा सा दो चम्मच के बराबर मैंने पानी डाला है जिससे कि जो हमारा पैन है वो डीग्लेज हो जाए, यानी कि ये हमारा प्याज और मटर पक भी जाए और सॉफ्ट भी रहे। तो आप देख रहे हैं प्याज को मैंने पकाया नहीं है बहुत ज़्यादा, और यहाँ पर कोई मसाले भी नहीं मैं डाल रही हूँ। और पोहा और मूंगफली के दाने दोनों को एक साथ डाल दिया है। जैसे ही मटर हल्का सॉफ्ट हो जाएगा अब इसे मिक्स कर दूँगी। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और एक बार बिना हल्दी मिर्च यानी कि धनिया पाउडर और गरम मसाला के बनाकर आप इसको देखें, ये सादा जो सफ़ेद बनता है ये बहुत ही खाने में स्वादिष्ट होता है। मटर के दाने मैंने इसमें डाले हुए हैं और अच्छे से मिक्स करके अब इसमें नमक डाल देंगे। अगर आप चीनी पसंद करते हैं तो चीनी डाल दें थोड़ी सी। नींबू मैं डाल रही हूँ बहुत थोड़ा सा, नींबू से एक टेस्ट भी आएगा टैंगी सा अच्छा, और ये खिले खिले तो बनेंगे ही। तो आप देख ही रहे हैं ये कितनी जल्दी बनकर नाश्ता तैयार हो जाता है। और सबसे बड़ी बात ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो लीजिए पोहा बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें।